ओके सो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे टॉप 3 बेस्ट फ्लैगशिप ग्रेड वाले स्मार्टफोन्स जो दोस्तों इस टाइम दोस्तों 40,000 रुपये से भी कम की प्राइस रेंज में आपको देखने को मिल रहे हैं। सो अगर दोस्तों आप 40,000 की रेंज में कोई बेस्ट फ्लैगशिप ग्रेड वाला फ़ोन लेने की प्लानिंग कर रहे हैं, सो आज की वीडियो को देखते रहिए। टॉप 3 तीनों ही स्मार्टफोन हमारी लिस्ट में बेस्ट क्वालिटी देने वाले हैं। तो शुरुआत करें दोस्तों लिस्ट की, तो पहला हमारा स्मार्टफोन आता है लिस्ट के अंदर नथिंग की ब्रांडिंग के साथ नथिंग फोन 2। फ़ोन दोस्तों ये काफ़ी कमाल का है, ऑब्वियसली इस लिस्ट में तो इसको होना ही होना था। अगर इसकी प्राइस की बात करूं तो कुल 36,999 रुपये अभी इसकी प्राइस है क्रोमा की ऑफिशियल वेबसाइट पे, 12 GB RAM और 256 GB storage के साथ। फ्लिपकार्ट वगैरह पे आपको प्राइस थोड़ी ऊपर नीचे जरूर मिल सकती है, लेकिन सबसे सस्ते में इस टाइम ये क्रोमा की ऑफिशियल वेबसाइट पर लिस्ट हो रखा है, तो वहां पर से आप इसको सस्ते में ले सकते हैं। और वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इसके डिटेल स्पेसिफिकेशन की, तो दोस्तों ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट के अंदर जुलाई 2023 के अंदर आया था। और वहीं दोस्तों इसमें क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 8 प्लस Gen 1 chipset मिल जाता है। और याद रहे लिस्ट के तीनों ही फ़ोन 4 नैनोमीटर पर रन करने वाले प्रोसेसर प्रोवाइड कराते हैं, तो फ्लैगशिप ग्रेड वाली इनकी परफॉर्मेंस होने वाली है, इसमें कोई कमी नहीं है। वहीं इस नथिंग फोन 2 के अंदर 6.7 इंच का OLED panel display है, 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट, HDR10+ और कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ। बैक में कैमरे के दो ही सेंसर हैं, दोनों ही सेंसर 50 मेगापिक्सल के हैं, यानी कि अल्ट्रा वाइड लेंस भी 50 मेगापिक्सल का दिया गया है। फ्रंट में front facing selfie camera 32 megapixel का देखने को मिलता है, तो उसी के साथ 47 mAh की battery 45 volt fast charging support के साथ आती है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। दोस्तों फोन की क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त है। सो इसे है हमारी लिस्ट का पहला फ़ोन है नथिंग फोन 2, जो कि मेरी एक पर्सनल रिकमेंड आपके लिए रहेगा। अगर आप कोई कंफ्यूज हो रहे हैं किसी स्मार्टफोन को लेने के लिए तो नथिंग फोन 2 एक अच्छी चॉइस हो सकती है। लेकिन अगर हम बात करें लिस्ट के सेकंड फोन की, तो आपकी चॉइस बिल्कुल बदल सकती है। वो दोस्तों हमारा अब आता है ओप्पो की ब्रांडिंग के साथ। जी हाँ दोस्तों, हमारी लिस्ट का सेकंड फोन है ओप्पो रेनो 11 प्रो। अब फोन दोस्तों कैमरे के मामले में ऑब्वियसली ये काफी कमाल का है, क्योंकि इसकी जो ब्रांडिंग दी गई है, जो इसकी एड वगैरह हुई है, उसमें भी इसके सिर्फ कैमरे को ही हाईलाइट करा है। जी हाँ, इसका कैमरा वाकई काफी कमाल का है। अगर इसकी प्राइस की बात करें तो 39,999 रुपये में ये 12 GB RAM और 256 GB storage आपको देता है। काफी कमाल की स्टोरेज कम प्राइस में प्रोवाइड कराता है अच्छे फीचर्स के साथ। चलिए इसके डिटेल स्पेसिफिकेशन की बात करें तो ये लेटेस्ट फोन है, यानी कि जनवरी 2024 में इंडियन मार्केट के अंदर आया था। और वहीं इसमें मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8200 चिपसेट मिलता है। ये भी फ्लैगशिप ग्रेड वाला प्रोसेसर है, तो आप मीडियाटेक या क्वालकॉम में कंफ्यूज होने की जरूरत है नहीं। उसी के साथ 6.7 इंच का एक AMOLED panel display है, 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट, HDR10+ के सपोर्ट के साथ। बैक में कैमरे के 3 सेंसर हैं इसमें, जिसमें मेन 50 का है, 8 का अल्ट्रा वाइड लेंस और 32 मेगापिक्सल का इसके अंदर टेलीफोटो लेंस भी मिल जाता है। तो कैमरे के लिए मैंने कहा था ना अच्छा है, तो इसलिए सेंसर भी टेलीफोटो इसके अंदर दिया गया है। फ्रंट में फ्रंट फेसिंग सेल्फी कैमरा 32 megapixel का है, तो उसी के साथ एक 46 mAh की बैटरी है, 80 वोल्ट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ जो आकी आती है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है और डिजाइन वाइज भी ये काफ़ी अच्छा है अगर ये डिज़ाइन आपको पसंद आता है तो। वैसे अगर मेरी पर्सनल रिकमेंडेड है तो मुझे बैक डिज़ाइन ठीक ठाक ही लगा, मतलब कुछ खास नहीं। सो ये हमारी लिस्ट का सेकंड बेस्ट फ़ोन है ओप्पो का Reno 11 Pro, जो कि रेनो सीरीज़ का एक लेटेस्ट फ़ोन है। अब बात करते हैं दोस्तों लिस्ट के तीसरे और आखिरी स्मार्टफोन। फिर दोस्तों थोड़ी कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश जरूर करूंगा आपकी कि आपको कौन सा बेस्ट फ़ोन इस लिस्ट के अंदर से लेना चाहिए अगर आप 40,000 रुपये खर्च कर रहे हैं अपने स्मार्टफोन के लिए। तो लिस्ट का तीसरा और हमारी लिस्ट का आखिरी फ्लैगशिप स्मार्टफोन दोस्तों आता है OnePlus की ब्रांडिंग के साथ, OnePlus 12R। अब ये लेटेस्ट फ़ोन है, परफॉर्मेंस के मामले में तो काफ़ी अच्छा ऑब्वियसली है ही, और ब्रांडिंग भी ज़बरदस्त देता है। शायद इस लिस्ट के अंदर आपको सबसे बेस्ट जो बढ़िया ब्रांडिंग है वो OnePlus ही लगी होगी OnePlus 12R के साथ। अगर इसकी प्राइस की बात करूं तो इसके अंदर आपको 8 GB RAM और 128 GB storage 39,999 मिलता है, जो कि आपको शायद निराश कर सकता है क्योंकि इसके दोनों फ़ोन 12 GB RAM देते हैं इसी प्राइस में या फिर इससे कम में भी। लेकिन इसका 45,999 रुपये में 16 GB RAM और 256 GB storage को आप ले सकते हैं अगर आप एक्स्ट्रा पैसे खर्च करना चाहते हैं इस 12R के साथ। सो अब दोस्तों बात करें इसके डिटेल स्पेसिफिकेशन की। अगर आपको वेरिएंट पसंद आया तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं, वो मैं बाद में बात करता हूँ, पहले इसके डिटेल स्पेसिफिकेशन की बात करता हूँ। तो ये फ़ोन फरवरी 2024 में इंडियन मार्केट में आया है, यानी कि लेटेस्ट फ़ोन है ये, सारे फीचर्स लेटेस्ट मिलने वाले हैं। Qualcomm का Snapdragon 8 Gen 2 इसके अंदर चिपसेट मिल जाता है, 6.7 इंच का एक फुल HD+ AMOLED panel देखने को मिलता है जो कि 120 Hz refresh rate HDR10+ के सपोर्ट के साथ आता है। और इसमें कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की आपको प्रोटेक्शन भी मिल जाती है, जो कि एक फ्लैगशिप ग्रेड वाली लेटेस्ट प्रोटेक्शन है। उसी के साथ दोस्तों इस स्मार्टफोन में बैक में कैमरे के 3 सेंसर हैं, जिसमें मेन 50, 8 का अल्ट्रा वाइड और 2 का माइक्रो लेंस। फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो उसी के साथ आपको 5500 mAh की बड़ी पावरफुल बैटरी 100 वोल्ट के एक बड़े फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ मिल जाती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और डॉल्बी साउंड क्वालिटी सपोर्ट भी इसमें मिल जाता है। फ़ोन दोस्तों ये काफ़ी कमाल का है, नो डाउट ये काफ़ी कमाल का फ़ोन है ये। लेकिन अगर हम बात करें रैम स्टोरेज वगैरह की, तो ये जिस प्राइस रेंज में आता है यानी कि 39,999 रुपये में 8 GB RAM 128 GB storage देता है। आज के ज़माने में स्टोरेज सबको ज़्यादा चाहिए, रैम भी काफ़ी ज़्यादा मदद करती है फ़ोनों में, क्योंकि आजकल ज़्यादा रैम वाले स्मार्टफोन लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आप थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे खर्च करने को तैयार हैं इस 12R के साथ, तो आप इसके 16 GB RAM और 256 GB storage को ले सकते हैं 45,999 रुपये में। इंतजार कर सकते हैं तो कुछ दिन रुक जाइए, शायद आपकी 1, 2, 3 महीने बाद इसकी प्राइस जरूर कम होगी। अभी फिलहाल कोई दूर दूर तक नहीं है कि इसकी प्राइस कम होने वाली है। लेकिन अगर आप एक बेस्ट फ़ोन चुनना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से अभी के लिए फ़िलहाल नथिंग फ़ोन 2 एक अच्छी चॉइस हो सकती है। फ्यूचरिस्टिक फ़ोन ज़रूर है वो, क्योंकि वो वैसे सही बताऊं तो वो 2023 में लॉन्च हुआ है जुलाई महीने में, तो आपको 6 महीने की जो प्रोटेक्शन मिलती है लेटेस्ट या लेटेस्ट अपडेट, वो तो उसके आपने खो दिए। लेकिन अगर आपको एक अच्छा फ़ोन चाहिए तो नथिंग फ़ोन 2 एक अच्छी चॉइस है। बाकी 12R के लिए मैं आपसे ये रिकमेंड करूँगा कि आप एक्स्ट्रा पैसे खर्च करके 16 GB RAM और 256 GB storage 45,999 में ले लीजिए, क्योंकि अगर 39,999 में इस फ़ोन को जाएंगे तो आप सिर्फ 8 GB RAM और 128 GB storage लेंगे। फ्लैगशिप फ़ोन के लिए 128 GB storage बहुत कम होती है और इन तीनों ही फ़ोन के अंदर स्टोरेज को एक्सपेंड करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है, तो इसलिए आपकी कन्फ्यूजन दूर करने की सोच रहा हूँ। बाकी अगर एक बेस्ट कैमरा फ़ोन चाहिए आपको, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को कोई लड़की देख रही है या फिर कोई गर्ल देख रही है, बेस्ट कैमरा फ़ोन ओप्पो का है, नो डाउट ओप्पो का बेस्ट कैमरा है इस टाइम इस लिस्ट के अंदर। ओप्पो का Reno 11 Pro कैमरे के लिए नंबर 1 फ़ोन है। बाकी और कोई चीज़ देख रहे हैं तो मैं नथिंग फ़ोन 2 ज़्यादा बेस्ट कहूँगा, क्योंकि इसकी प्राइस भी कम है और वो 12 GB RAM कम प्राइस में दे रहा है फिलहाल। लेकिन एक कैमरे के लिए फ़ोन ले रहे हैं, परफॉर्मेंस भी डिसेंट चाहिए, नहीं कमाल की होनी चाहिए फ्लैगशिप गिल वाली, तो ओप्पो का Reno 11 Pro एक अच्छी चॉइस है। बाकी अगर आप OnePlus के 12R की तरफ जाते हैं तो मेरी मान लीजिए आपको 45,999 खर्च करने चाहिए, ना कि 39,999। सो बस आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी इस बारे में कमेंट जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को दोस्तों करें सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरा जोर से दबाएं। मिलेंगे नई कमाल की वीडियो के अंदर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय एंड जय हिंद।